तो चलो हम लोग पावर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर न्यूट्रल देखने को मिल रहा है इधर, तो न्यूट्रल पे हम लोग एक पॉइंट रखते हैं और उसके बाद देखिए आर वाले पे। नमस्कार दोस्तों, एक और नया वीडियो में आप लोग का स्वागत है दोस्तों, और आप देख रहे हो kamlesh electrician चैनल। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले एक lift है, वो अपन सामान ट्रांसपोर्ट करते हैं वहाँ से ग्राउंड फ्लोर से सेकंड फ्लोर तक, और वो जो है चल नहीं रहा है। तो मेरे पास फ़ोन आया है, तो चलो वहाँ पर हम लोग चलते हैं और किस तरीके से रिपेयरिंग किया जाता है हमारा lift को, जैसे कि चालू कंडीशन में था और बंद हो गया और बिल्कुल चल नहीं रहा है, तो कैसे उसको सॉल्व किया जाएगा आज के वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल बताएंगे। और दोस्तों वीडियो पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि ऐसा ऐसा रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर है, आप देख सकते हो एक lift, और ये लिफ्टिंग क्या काम आ रहा है आप देख सकते हो, ये गोदाम पे लगा हुआ है और यहाँ से हमारा ट्रांसपोर्ट होता है सामान। जैसे कि हमारा सेकंड फ्लोर से ये ग्राउंड फ्लोर है, first floor, second floor, second floor से हमारे को माल उतारना रहता है। जो यहाँ पर सामान आप देख सकते हो, जो पार्ट सामान, तो उसको नीचे से ऊपर उतारने के लिए ये lift लगाया गया है। तो ये lift में क्या प्रॉब्लम है हम आपको बताएंगे। ये lift हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले। यहाँ पर देखिए एक रेड इंडिकेटर ऑन सिंबल में चालू है, ठीक है, मतलब इसका लाइट आ रहा है वैसा लग रहा है सिग्नल। और ये देखिए यहाँ पर हम लोग कुछ भी स्विच जो है प्रेस कर रहे हैं, ground floor, first floor, second floor, ये काम नहीं आ रहा है, ठीक है। ये देखिए ground floor, second floor, first floor, तो ये कुछ भी काम नहीं आ रहा। तो ये देखिए हम लोग एक बार तो स्विच लोग को ऑन ऑफ करके देख लेते हैं, और ये lift जो है बिल्कुल नहीं वर्क कर रहा है, ठीक है। और कुछ भी मोटर का साउंड भी कुछ भी नहीं आ रहा है। और अभी हम लोग इसका पैनल पे चेक करने जाने वाले हैं, और ये ग्राउंड फ्लोर पे है। तो चलो इसको किस तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, क्या प्रॉब्लम है, हम आपको पूरा डिटेल बताएंगे। lift ये चल नहीं रहा है, ना सेकंड फ्लोर जा रहा है, ना फर्स्ट फ्लोर जा रहा है, ना मोटर कुछ भी ऑन हो रहा है। तो चलो हम लोग जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो पैनल कहाँ है, चलो ऊपर में लेके देखते हैं यहाँ पर पैनल कहाँ पर लगा हुआ है। तो चलो वीडियो पे कंटिन्यू रहिए, lift किस तरीके से ठीक किया जाता है हम आपको पूरा डिटेल बताएंगे आज की वीडियो में। तो देखिए हम लोग सेकंड फ्लोर पे आ गए और देखते हैं हम लोग lift को बुला के यहाँ पर ये काम आता है कि नहीं। और यहाँ भी कुछ भी शो नहीं कर रहा है, ना ऑन नहीं हो रहा है। तो चलो यहाँ भी प्रॉब्लम अपने को नज़र नहीं आ रहा है, देखते हैं प्रॉब्लम कहाँ पर होगा। और ये हम लोग लास्ट पे आ गए, जो हमारा सेकंड फ्लोर था।
और ये देखिए इसका connection कहाँ पर आया, सभी आए पैनल पे। तो पैनल को ओपन करते हैं, यहाँ पर इसका चाबी ले आएंगे, चाबी से खोल लेते हैं इसको। ये तो ऑलरेडी खुला हुआ है। और देखिए यहाँ पे कुछ भी सिंबल नहीं आ रहा ना कुछ भी इंडिकेटर नहीं जल रहा है। तो आप मेरे को वीडियो फॉलो करते होंगे हमारे चैनल पे, आपको पता ही होगा एक बार इसका पैनल का और रिपेयरिंग किए थे अपन, एक छोटा सा प्रॉब्लम था उसके कारण जो है ये पैनल ऑन नहीं हो पा रहा था, नहीं यहाँ का हमारा जो है ये lift चल रहा था। तो देखिए यहाँ पर एमसीबी देखने को मिल रहा है, एक नीचे में और मेन देखने को मिल रहा है, इसको ऑन ऑफ करके देखते हैं तो ये भी सही है। और इसको भी देख रहे हैं, यहाँ पर भी चेक कर लिए। तो चलो यहाँ पर फेस चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारा थ्री फेस का मोटर रहता है ना, यहाँ पर देखिए इंडस्ट्री थ्री फेस रहता है यहाँ पर, ठीक है, थ्री फेस का मोटर रहता है। तो हम लोग इसका चेक करते हैं अभी कैसे हम लोग पावर चेक करने वाले हैं मल्टीमीटर के द्वारा। तो यहाँ पर इनपुट आउटपुट जा रहा है नहीं, वो चेक कर पहले करते हैं, उसके बाद इसका प्रॉब्लम ढूंढते हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ पर मल्टीमीटर रख दिए और इसको हम लोग वोल्ट पे रख देते हैं 750 पे और चेक करते हैं, ठीक है। अभी आज तो चलो हम लोग पावर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर न्यूट्रल देखने को मिल रहा है इधर, तो न्यूट्रल पे हम लोग एक पॉइंट रखते हैं और उसके बाद देखिए आर वाले पे रखे फेस में, देखिए यहाँ पर कितना आ रहा है दो सौ छः पाँच आ रहा है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर दो सौ चौबीस पच्चीस आ रहा है, यहाँ पर दो सौ चौदह पंद्रह। तो इसके बाद हम लोग सिंगल फेस चेक कर लें, इसको डबल फेस पे चेक करना है, ठीक है। डबल फेस में देखिए 360 और ये देखिए 375 और ये सही आ रहा है, मतलब सप्लाई सही आ रहा है। तो ये क्या कंडीशन से ये हमारा जो है ये चल नहीं रहा है। तो हम लोग यहाँ पर एक हमारे पास एक और है जो दोस्तों आपको यहाँ पर आपको एक छोटा सा डिवाइस देखने को मिल रहा होगा, ये हमारा सिंगल फेसिंग प्रीवेंटर है और ये जो हमारा फेस को कैलकुलेट करता है कौन सा फेस आया कि नहीं और कौन सा फेस सही है कि नहीं। अब जैसे कि हमारा थ्री फेस का जो सप्लाई आता है आर वाई वी, तो ये क्या होता है गलत हो जाता है कभी-कभी। तो ये जो है ये कंट्रोलर जो है काम करता है, तो इससे अपने को जो है सप्लाई नहीं मिल पाता, उसके कारण जो है ये हमारा जो है कॉन्टेक्टर लोग ऑन नहीं हो पाता है। तो चलो यहाँ पर सप्लाई सही आ रहा है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ भी हम लोग चेक कर लेंगे ये सही आ रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर ये थ्री फेस आता है, तो यहाँ पर सावधानी बरतना है दोस्तों। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर फेस कैसा आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर भी सप्लाई आ रहा है, ठीक है। तो इसमें भी और चेक कर लेते हैं दूसरे वाले पे, तो इसी तरीके से यहाँ पर फेस चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ भी सप्लाई आ रहा है। तो ये देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम कहाँ पर हो रहा होगा आप सोच रहे हैं ना, तो चलो हम आपको बता ही देते हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम अपने को मिल गया, यहाँ का प्रॉब्लम हम लोग को मिल गया। यहाँ पर हो गया ग्रिड से चेंजेस, तो उसके कारण जो है यहाँ पर फेज फ्रीक्वेंसी जो है चेंज हो गया, ठीक है। फ्रीक्वेंसी जो हमारा जो है फेस रहता है हमारा आर वाई आर वाई वी, तो ये हो जाता है अपना आर, जैसे वाई वी, ठीक है, why we are हो जाता है, तो वो फ्रीक्वेंसी चेंज हो गया। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, इसका जो हम लोग फेस चेंज करने वाले हैं, ठीक है। ये थ्री फेस का है, तो सबसे पहले हम लोग ये मेन को बंद कर देते हैं। एक हमारा यहाँ से मेन है, आप इसको जो है सबसे मेन वाला जो एम सी बी यहाँ पैनल पे जा रहा है, उसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आर वाला फेस देख रहे हो, आर वाले को वाई पे नहीं नहीं बी वाले को आर पे रखेंगे, आर वाले को बी पे। तो चलो चेंज करके देखते हैं यहाँ पर ये काम कैसा आता है कि नहीं। तो उसके बाद ये देखिए कुछ भी लाइट्स ऑन नहीं हो रहा है, उसको हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। तो चलो ऑन होता है कि नहीं देख लेते हैं, क्योंकि ग्रिड से क्या हुआ था, लाइन कटा था एक दिन के लिए, तो उसके कारण जो हमारा फेस चेंजेस हो गया, ठीक है। तो उसके कारण जो हमारा थ्री फेस का जो मोटर है ये रंग नहीं हो रहा है, ठीक है। तो गलती से उल्टा चलेगा ना, इसलिए जो है यहाँ पर एक डिवाइस लगा दिया जाता है ताकि फेस जो हमारा गलती से चेंजेस हो जाए ना, तो ये समझ जाता है ये गलत हो गया, तो उसको सही करना है आर वाई वी. तो उसको चेक करेंगे लिए अपने को मल्टीमीटर में चेक नहीं होता, तो इस ये मशीन इसके लिए काम आता है, ठीक है। तो ये चलो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग फेस चेंज कर देंगे और देखते हैं यहाँ पर हमारा lift चल पाता है कि नहीं। तो चलो फटाक से चेंज कर ले, तो उसके बाद आपको दिखाते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए रेड वाले जो बी में है, बी वाले को रेड पे लाने वाले हैं। तो चलो यहाँ पर देख सकते हो फेस हम लोग चेंज कर दिए। आप देखिए रेड वाले पे ब्लू लगा है, ब्लू वाले पे रेड लगा दिए, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, चलो यहाँ पर हम लोग एमसीबी ऑन करके देखते हैं कैसा लग रहा है आपको, ये सही हुआ कि नहीं। तो चलो पता चल जाएगा। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हो एमसीबी उठाने के बाद हमारा जो है इंडिकेटर बिल्कुल यहाँ पर शो नहीं कर रहा था, और ये जो हमारा जो है ये भी काम नहीं आ रहा था, ठीक है। तो ये सिग्नल चालू हो गया, मतलब ये जो है वर्क करने वाला है ऐसा लग रहा है। अभी देखिए टाइमिंग दे दिया और देखते हैं हमारा जो मोटर चल पाता है कि नहीं, ठीक है। तो ये जा रहा है भाई साहब ऑन करने के लिए, तो देखते हैं बटन प्रेस करके, ये सप्लाई बिल्कुल नहीं आ रहा था, उसके कारण जो हम लोग का जो चेंजेस हो गया था फेस। तो ये देखते हैं यहाँ पर आता है कि नहीं ग्राउंड फ्लोर, कैसा लग रहा है आपको, आएगा कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर हमारा फाइनली ये मोटर वर्क कर रहा है और देखिए lift जो भी है ऊपर आ रहा है, ठीक है। चलो आपको दिखाता हूँ मोटर कैसा चल रहा है, देख रहे हो, ये देखिए इसका सेटअप जो है अभी ये वर्क कर रहा है और ये मोटर चल रहा है और यहाँ पर सभी इंडिकेटर शो कर रहा है, ठीक है।
तो ये एक छोटा सा प्रॉब्लम था, उसके कारण जो ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाता। तो हम लोग सोचे आप लोग को शेयर करते हैं वीडियो और डिटेल बताते हैं। जैसे कि हमारा ग्रिड से प्रॉब्लम फेस चेंज हो गया, उसके कारण जो ये ये काम नहीं आ रहा था, ठीक है। तो इसमें हम लोग का फेस जो है सप्लाई सही से नहीं मिल पा रहा। जैसे कि आपको पता ही हम आप स्टार्टिंग में बताएं आर वाई वी सही से इसको मिलना चाहिए, उसके लिए इसका डिवाइस लगा रहता है। डिवाइस ये जानता है मेरे को सही से फेस मिल रहा है, जैसे कि आर वाई वी, जैसे कि अभी देखिए तो ये सही से अपने को इसको सिग्नल मिला, उसके बाद ये सिग्नल से अपने को कॉन्टेक्टर को ऑन करने के लिए पावर दिए, उसके बाद हमारा ये पैनल ऑन हुआ, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर lift प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। आज की वीडियो में आपको काफ़ी जानकारी मिला होगा और इसको हम लोग एक बार ग्राउंड फ्लोर लेके देखते हैं ये जाता है कि नहीं। तो एक बार प्रेस करिए भाई, देख लेते हैं टेस्टिंग करके। सेकंड फ्लोर आया, उसके बाद ग्राउंड फ्लोर पे भेजते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है प्रेस करने के बाद जो है सिग्नल आया, सिग्नल आने के बाद ये ग्राउंड फ्लोर जा रहा है। तो फाइनली दोस्तों ये हमारा lift का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। और ऐसा ऐसा रिलेटेड वीडियो आपको देखना है ना तो दोस्तों वीडियो कैसा था कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छे लगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि ऐसा ऐसा रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहे। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय जगन्नाथ।
सुबह क्या है खाएंगे नहीं खाएंगे वाला बात है। रात को रात को क्या है ज़्यादा होगा शाम को भी चला देंगे लग जाएगा ठीक है ना। तो आप अपने हिसाब से आपको ऐसा लगे कि कुछ अपने कम कर।